कि गुरुजी सेक्स अगर तो प्योग के जाना कि कि सेक्स करना है याद कर दशार सेक्स किया घाषंप talking पर इल्लिगाल है तो पाप है तो पाप है अगर अगर देखो अगर एक ग्रियास्त जो है अगर एक ग्रियस्त जो है वो चाहेगा 25-35 संतान उत्पन्न करने के लिए संतान उत्पन्न कर लिए वो सेक्स करे जा रहा है तो उसमें कोई गदतरी है वो प्योर है तो फिर पाप के जमाने पाप जब अबाइद है जैसे विवहा के अलावा अगर आप संबन रखते हैं या आप जो है संतान उत्पन्न नहीं करने के लिए चाहते हैं और इंद्रे तिप्ति करने के लिए सेक्स करते हैं वो पाप है तो नहीं है बिवात उत्पन्न करने पर कोई मितलब पाप नहीं है पवित्र है वो प्रभपात जी बोले इलिसिट सेक्स को डिफाइन किया है कि वो महेने में एक वारी करना चाहिए मैस्टॉवेशन वे इलिसीट शेक्स होता है तो फिर फिर संतान कर रहा है तो उसके लिए ज्यादा बर करना पड़ेगा ना विसली तो क्या दिक्कत है इक बार सेक्स करने से बचा हो सकता है एक टाइम है तो तो से कोई दिकत नहीं है कि शिल्व भक्ति सिदान्थ भपाजी जो कि प्रुपाजी के गुरु थे उनने कहा कि कोई अगर मुझे गैरेंटी देगा कि मेरा हर संतान भक्त बनेगा तो मैं एक हजार लोग एक हजार पत्नी ग्रहन करने के लिए त्यार हूँ के मैं तो संतान टो होना चाहिए है है संतान जया ज़्यादा संतान में MY अपने ग्रिव 앞으로 कiva ही का सवह का्णा 11 11 कम से कम बच्चे होना चाहिए एक सबैसेी मालई कि संतले ह쪽에 तबी संतान ध्रब आ रहे हैं अपना फैक्टरी और आप कह रहे हैं कि हम हमारा एक है दो कहां है एक पर आ गए हैं समय गें ना तो मैं तो मैं इसके फॉर में नहीं हूँ और भाई अगर तुम्हें नहीं पाल पाओं कि मेरे पास लिया हूं में पालों पांच शे साल पाल लो और छे साल कि बाद मंदर ले आऊ हम गुरु कुल खोल रहे हैं हम बढ़ाएं तो रखेंगे अगे जगा धर्म प्रशार तरेगा गुरु जी अगर ज्यादा बच्चेश तो इन्वार्मेंट नेचर पर मतलब अन्बैनेंस भी हो जाएगा वो तो फिर भगवान देखेंगा आप उसको टेंशन मत लिजे पालन करने वाला भगवान है तो हमें लोग पड़े लीखिए हुए तो हम लोग पता है लोग भगवान को मतलब नेचर के साथ खेलवार तो हो तो नहीं होगा लोगी मतलब भुखर 236 आप जादा म्दिर में कोई कमी नहीं एक संट्ट्राइ। रिरुब की पिलेन इके मिलें आप अब इतों समिः एह ना है चुली पहले अएसे होता था पहले क्या होता था ईना प४ता माता एक बच्चा को सादूको देते थें बगवान की स्यवा में देके में एक बच्च पासे ज्यादा बच्च होते थे अब तुम एक इब करो गया तो ब्चा करोंगे उसको कहां दो गई तुम अथी करेगा फूस हो जाएगा अम्यरिका चला जाएगा एप मेरिका का पड़ायेगा तो इसलिए ज्यादा से ज्यादा होना शरी है तो आप उसका टेंसर मत लीजिए तो नहीं कह रहा है गवर्मेंट थोड़ी कह रहा है कि लिए गवर्मेंट नहीं कह रहा है मैं तुम्हें राशन नहीं दूगा मैं फेसिलिटी नहीं दूगा है। मुस्रमान क्या कर रहे हैं उनको कह रहे हैं हमारा भाइशंख्या बढ़े हम संख्या बढ़ेंगे तो हम अपना राज बनाएंगे उनका फंडा क्लियर है उनका एजन्डा क्लियर है और हम लोग जो है वह ऐसे पकड़ के बैठे नहीं है एजन्डा क्लियर होना चाहिए कम होई रहा है हो जाएगा नहीं वो रहा है ऐसे कई गाउं जो है कई गाउं एक मैं पढ़ रहा था एक तामिल नडु में एक गाउं है उसमें एक मुसल्मान परिवार आया रहने के लिए और उस वहां का जो सिक्यूरिटी गाड़ था गाउं का उसने मना किया आ बेड़ जाई है उसने मना किया कि नहीं इसको मत रखो तो गाउं नहीं नहीं एक परिवार तो आया है उसको क्या है उसको दे दिये उसका आठ बच्चे वे आठ बच्चे वे फिर वो जाके पहुंच गया मुख्या के पास देखिए हम मुझे एक घर मिला है और मेरे आठ बच्चे शादी करेंगे तो क्या होगा बताईए तो मुझे और जमीन दीजे तो फिर मुख्या ने किया किया ठीक है वो जमीन ले लो जाओ और करते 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 लगवा कितना करते खाया तीस साल में इतने हो गए इतने हो गया और उसके बाद पर इसे परिसान करने लगे हिंदू को हिंदू अपने भागे हो जाओ पिर वह जागा का नाम ही चेंज कर दिया गया कि कश्मीर में क्या हुआ कि इसलिए संख्या बढ़ाना होगा संख्या बढ़ाओ और साथ साथ धर्म को भी स्ट्रॉण करो संख्या सबढ़ाने से नहीं होगा संख्या बढ़ाएंगे और भृपी कृच्ञ भी मुस्लमान भाग जाएगे जीए नहीं है सो चस्ट करे है और उसे मानोा । करते हैं कि अधार्मिक शिक्षा नहीं है ना मुसल्मान अपने बच्चों को पढ़ाने के लिए ट्यूशन लगाते हैं पैसा दे के पैसा दे के पढ़ाय जाते हैं कि जो क्रिश्च्यान अपने बच्चों को बाइवेल पढ़ाते हैं और हम लोग यहां पिफ्री में पढा रहे हैं कि तभी लोग नहीं आ रहे हैं सब्रस्क्षा रिइनूर परिंट सब्सक्राइब नाइज पढाद में डे अरम अपर आगे का क्या खत्रा है adesso कि इतना है अखित जान देखें इपारें